Windows Insider program के Dev Channel में जितने भी यूज़र हैं उनको Windows 11 Build 22000.100 का Update उनके पीसी में मिलने लगा होगा। Windows 11 का ये फोर्थ पब्लिक प्रीव्यू Update है जो कि आपको Windows 11 यूज़रों को मिल रहा होगा, जो कि अपने साथ नई नई इम्प्रूवमेंट और नए नए फीचर्स लेके आया है।
अगर आप इंटरेस्टेड हैं Windows 11 से रिलेटेड ट्यूटोरियल और Update की वीडियो देखने के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना है और साथ में बेल आइकन को क्लिक करना है और ऑल पे सेट कर देना है।
अगर आप Dev Channel में ज्वाइन हो तो आपको आपके Windows update में एक नया Update देखने को मिलेगा, जिसका पूरा नाम है cumulative update for Windows 11 10.0.22000.100 KB5004300। इसके साथ साथ एक ड्राइवर का Update भी मिलेगा जिसका नाम होगा Intel corporation Bluetooth 20.100.10.3। इसके साथ साथ आपको .NET Framework का भी Update देखने को मिलेगा जिसका पूरा नाम होगा 2021-07 cumulative update preview for .NET Framework 3.5 and 4.8 for Windows 11 for चौंसठ bit KB5004342। और जो Windows 10 यूज़र है उनको उनके Windows update में Windows Defender से रिलेटेड भी नया Update देखने को मिलेगा। अब बात करेंगे कि what's new in Windows 11 build 22000.100। सबसे पहले Update की बात करें तो Microsoft ने Microsoft Teams Chat integration को इंट्रोड्यूस किया है, जिसमें अनेबल किया है Microsoft ने team integration in Windows 11 taskbar. अब आप देख सकते हो मैंने अपने पीसी को Windows 11 के इस न्यू Update से Update कर लिया अपने पीसी को। आप इसका बिल्ड नंबर देख सकते हो, ये है। तो मेरे को taskbar में ये न्यू ऐप आइकन देखने को मिला है जो जिसका नाम है चैट, जो कि Microsoft टीम चैट इंटीग्रेशन, जो कि आपको अलाउ करता है अपने दोस्तों, फैमिली और कॉलीग के साथ कनेक्ट करने का, वो भी फ्री में। ये चैट इंटीग्रेशन बेस्ड है Microsoft टीम 2.0 पर, जो कि पावर्ड बाय है Microsoft एज वेब व्यू। अभी आप देखो तो मैंने इसमें लॉगिन कर लिया है, तो आप, आप देख सकते हो यहाँ पे आप अलाउ करते हो कि डायरेक्टली यहाँ से आप चैट कर सकते हो taskbar को यूज़ करके। आप यहाँ से सेंड कर सकते हो मैसेज, इमेज और वीडियोस और बहुत कुछ इस ऐप का यूज़ करके। अगले कुछ हफ्तों में Microsoft अपने यूज़रों को अलाउ कर देगा कि वो अब जो मीटिंग है उसको लॉन्च कर सकेंगे डायरेक्टली अपने taskbar से, जो कि ग्लोबली रोलिंग आउट होगा हर प्लेटफॉर्म पे। Windows 11 Build 22000.100 अपने साथ taskbar में बहुत सारे इम्प्रूवमेंट लेके आया है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे कि Microsoft ने फाइनली अपना सिस्टम ट्रे फ्लाई आउट है उसको अपडेट किया है। आप तो जानते ही होंगे कि सिस्टम ट्रे फ्लाई आउट क्या है। यहाँ पर ये जो आइकन दिख रहे हैं, तो यहाँ पे जो एरो है इस पर क्लिक करते हैं तो ये system tray tray fly out होता है। इसमें इम्प्रूवमेंट किया गया है, इसको इस taskbar से थोड़ा दूर कर रखा गया है और जो आइकन है उनका साइज भी इन आइकनों के साइज के बराबर किया गया है। पहले ये जो सिस्टम ट्रे फ्लाई आउट था वो इससे चिपका हुआ था taskbar से, तो अब इसमें ये इम्प्रूवमेंट किया गया है। और इसके साथ साथ कुछ विजुअल इम्प्रूवमेंट है जो कि Microsoft ने इस अपडेट में हमको दिए हैं। इसके साथ साथ Windows taskbar calendar flyout को भी अपडेट किया गया है। अब आप इसको कोलैप्स भी कर सकते हो और मिनिमाइज़ भी कर सकते हो। अब आप देखें तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जो कोलैप्स का बटन है, मिनिमाइज़ का सॉरी, तो इसको मिनिमाइज़ कर सकते हो और कोलैप्स भी कर सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो जिसमें आप quickly access focus assist setting directly notification center से खोल सकते हो। इसमें अगर आप यहाँ पे जाएँ तो ये नोटिफिकेशन सेंटर है, यहाँ पे असिस्ट सेटिंग होगी जो कि अब ऐड कर दी गई है इस अपडेट में। यहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हो। अब नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट में जो कि taskbar में आपको देखने को मिलेगी, जब आप कोई बैकग्राउंड एक्टिविटी चल रही होती है किसी ऐप पे तो उसको अटेंशन देने के लिए आपके जो नीचे आइकन है उनमें रेड कलर का हाईलाइट होगी जो कि आपके अटेंशन को ग्रैब करेगी और बताएगी कि जो ये ऐप है इसमें कुछ वर्क चल रहा है, जिससे कि आप पता कर पाएंगे कि ये ऐप है इसमें क्या एक्टिविटी चल रही है और कौन से अटेंशन की उस ऐप को ज़रूरत है, जो कि अच्छी बात है। जैसे कि हम कभी-कभी कॉपी वगैरह करते हैं तो उसमें कुछ एरर या कुछ डुप्लीकेट का भी एरर होता है तो वो पता नहीं पड़ पाता, तो यहाँ पे आपको एक नीचे रेड कलर का आइकन दिखेगा जो कि आप इमेज में देखोगे, मैं यहाँ पे इमेज डाल रहा हूँ, यहाँ पे देखोगे तो आपको रेड कलर का ये डॉट दिखेगा, उससे पता पड़ जाएगा कि इस ऐप को आपके अटेंशन की ज़रूरत है और आप उसको रिव्यू करके उसको सही कर सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो जो touch keyboard icon है जो कि taskbar में देखने को मिलता है। पहले क्या था कि यहाँ पे जो यहाँ पे नोटिफिकेशन में touch keyboard icon था वो उसका साइज थोड़ा डिफरेंट था इन सभी आइकनों से, लेकिन इस update में इसमें उस उसको भी उस इश्यू को भी सही कर दिया गया है। जो touch keyboard icon था वो जो जो अदर आइकन है उनके साइज़ से मैच कर दिया है और आपको कोई वो जो टच कीबोर्ड का आइकन था वो अलग नहीं दिखेगा, वो इन्हीं में संग मिलता हुआ दिखेगा। तो अगला update है Microsoft Store से, जिसमें Microsoft Store को रोलिंग आउट किया गया है इनसाइडरों के लिए, जिसमें Microsoft Store के नेविगेशन को इम्प्रूव किया है, जिससे कि जब आप किसी भी ऐप या मूवी को में इंटरेस्टेड हो और और उसको सर्च कर रहे हो तो कुछ एनिमेशन होंगे जो कि आपको हेल्प करेंगे ऐप और मूवी को ब्राउज़ करने के लिए। कुछ और इम्प्रूवमेंट की बात करें तो Microsoft ने एक्सप्लोरर डॉट ई एक्स सी के क्रैश इश्यू को भी इस इस update में फिक्स कर दिया है। पहले के update में होता क्या था कि जब आप डेट एंड टाइम बटन पे क्लिक करते थे, जो कि taskbar से आप देख सकते हो यहाँ पे कॉर्नर में होगा, डेट एंड टाइम पे क्लिक करते थे तो जब आपका एक्सप्लोर एक्सप्लोरर था वो क्रैश कर जाता था, जिससे कि आपका जो जो विंडोज़ है दोबारा रिस्टार्ट होती थी। तो इस update में इस इश्यू को फिक्स कर दिया गया है। नेक्स्ट update की बात करें तो Microsoft ने कुछ कॉन्टेक्स्ट मेन्यू के एंट्री के आइकन को चेंज किया है, जो कि मेरे को दिख रहे हैं कि डिस्प्ले सेटिंग का जो आइकन है और पर्सनलाइजेशन का आइकन, इसमें कुछ चेंज किया गया है। नेक्स्ट जो बग आ रहा देखने को मिल रहा था पिछले update में कि जो taskbar की क्लॉक है वो विंडोज़ सिंक्रोनाइज के सपोर्ट से सिंक्रोनाइज नहीं थी और स्टक हो जाती थी, रुक जाती थी कई कई पीसीओ में, लेकिन इस update में इस इस एरर को भी फिक्स कर दिया गया है। तो यही न्यू फीचर है जो कि इस update में इंट्रोड्यूस किए गए हैं और इसकी जो फिक्सेस की कंप्लीट लिस्ट है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ आप वहाँ से इनके सभी फिक्सेस और इश्यू को देख सकते हो कि कौन-कौन से इस update में फिक्स किए गए हैं। तो अब बात करेंगे कि कैसे आप Windows 11 Build 22000.100 को अपने पीसी में इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप अभी आपके पीसी में Windows 11 है तो आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना होगा windows update में और यहाँ पे चेक फॉर update पे क्लिक कर देना है। तो चेक फॉर update पे क्लिक करोगे तो आपको ये दो update मिलेंगे, जिसका पूरा नाम है cumulative update for Windows 11 10.0.22000.100 and इसका बिल्ड नंबर है KB5004300। और दूसरा जो update है इंटेल कॉरपोरेशन ब्लूटूथ, जो कि ब्लूटूथ का update मिला हुआ है twenty point one double zero dot ten dot three. मेरे पीसी में ये डाउनलोड हो गया है और इंस्टॉल भी हो गया है। रीस्टार्ट करने के लिए बोल रहा है, तो रीस्टार्ट हम अभी थोड़ी देर बाद करेंगे। तो इस तरीके से आप अपने Windows 11 के पीसी में इस update को इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आप विंडोज़ 10 पे हो तो पहले आप अपने पीसी की मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट को देखिए और उसके बाद आप जाइए। अगर आप किसी सभी मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे हो तो उसके बाद आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना होगा update एंड सिक्योरिटी में। Update एंड सिक्योरिटी में जाने के बाद वहाँ पे होगा Windows Insider program. यहाँ पे आपको सबसे नीचे दिख जाएगा Windows Insider program. ये अभी मैं Windows 11 यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे है, लेकिन विंडोज़ 10 में यहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे आपको जाके ज्वाइन कर लेना है और वहाँ से Dev Channel चूज़ कर लेना है। Dev Channel जैसे ही आप चूज़ कर लोगे उसके बाद आपको अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है और दोबारा चेक फॉर update करना है और आपके में ये वाला update शो होने लगेगा और डाउनलोड होने लगेगा। तो उससे आपका जो पीसी है वो इस update में इंस्टॉल हो जाएगा और आप भी इस Windows 11 और इस update का मज़ा ले सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको Windows 11 से रिलेटेड ट्यूटोरियल और update की वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसे क्लिक कर लें और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।